हेलो दोस्तों तो बात कर रहे हैं आज what is a share एक share क्या होता है? share माने दोस्तों उसका अगर हम लोग हिंदी ट्रांसलेशन करेंगे तो उसका मतलब होता है हिस्सा। यानी अगर हम लोग सौ रुपया लेते हैं और उस सौ रुपये का अगर हम लोग चार हिस्सों में बांट देते हैं तो उसके चार हिस्से हो जाते हैं और हिस्से का मतलब होता है share तो वो हो गए चार share. अभी कंपनी इसको किस तरह से यूज करती है? समझो कंपनी को सौ रुपया चाहिए तो कंपनी क्या करेगी, कुछ शेयर्स मार्केट में इशू कर देगी, मतलब लोगों के पास जाएगी, लोगों को बोलेगी आप हमारे कंपनी के इतने शेयर्स खरीद लो, दस ले लो, पचास ले लो, जो भी हिसाब से आप लेना चाहो ले लो, लेकिन एक share के हमें बीस रुपए लगाएँगे। तो आपको अगर दस share चाहिए तो आपको कंपनी को दो सौ रुपया देना होगा, तो आपके कंपनी के पास बीस share आ गए, मतलब आप कंपनी के बीस share के हिसाब से एक प्रकार के आप उसके ओनर हो गए, ठीक है। अब आप क्यों खरीदोगे? आपने दो सौ रुपए देकर के वो जो दस share है वो खरीद लिया, ठीक है। अब कंपनी आगे जाके अच्छा काम कर रही है, अच्छा बिजनेस कर रही है, तो कंपनी की share वैल्यू बढ़ती है। तो जो आपने सौ रुपए दस रुपए देके, माफ कीजिएगा, जो दो सौ रुपए देके जो सौ दस शेयर हमने लगा के रखे हुए हैं उसकी वैल्यू भी बढ़ेगी। सौ रुपए की वैल्यू जो है, दो सौ रुपए की वैल्यू जो है वो पाँच सौ रुपये हो सकती है, और उस पाँच सौ रुपए को होने के बाद आपको दूसरे को बेच भी सकते हो और आप पाँच सौ रुपया ले सकते हो। यानी दो सौ रुपये जो आपने इन्वेस्ट किए थे उससे आपके बन गए लगभग पाँच सौ रुपये, ठीक है। अभी जिस कौन लेगा वो वो पाँच सौ रुपये का share जो भी लेगा वो भी अपने में से एक होगा जिसको लग सकता है कि आज पाँच सौ रुपये में मुझे सस्ता मिल रहा है, कल शायद इसका हजार रुपया हो जाए, तो वो बंदा आपसे खरीदेगा, ठीक है। ये होता है कंपनी का share. I hope आपको समझ में आया है। और अगर ऐसे और भी जानना चाहते हो, छोटे-छोटे शॉर्ट्स है, काफी सारी चीजें बनी हुई है, तो infobear को फॉलो जरूर कीजिएगा, यूट्यूब पे Subscribe कीजिएगा और देखते रहिएगा शॉर्ट्स, ठीक है दोस्तों। Thank you very much.